हलो एवरिवान कैसे है आप सब आज का जो टापिक जो है स्टेट एन यूटी नियूस तो पूरे हफ़ती की जो स्टेट और यूटी नियूस के उपर जो करने फैर से हैं उन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं जो कि आपके एक्जाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कंपेटिटिव एक्जाम के लिए प्रिपरेशन करें उन सब के लिए भी बहुत ही फायदे मन्द होगा तो इस वीडियो को जो है अन तक जरूर दिखेगा और अभी तग अगर आप लोग उने हमारे चैनल सब्सक्राइब नह उन्होंने अभी विभिन श्रम कानूनों की 22 जो ऑनलाइन सेवाओ को जो है उनके साथ अभी परेश राम पोटल को भी लॉंच किया है तो यह उससे से रिलेटेड टॉपिक है तो अभी 17 दिसंबर 2020 को नविन पतनायक जो के ओरिसा के मुख्यमंत्री है उन्होंने अभी रा श्रम पोटल को लॉंच किया है और 5T टेकनलोजी ट्रांसपरेंसी टीमवर्क और टाइम लीडिंग टू ट्रांसफरमेशन है यह 5T और यह जो पोटल जो है वो जल्द ही 52 बवन प्रकार की सेवाओ प्रदान करेगा और इससे जो है ऑनलाइन सेवाओ से इस आफ डूइंग बिजनेस में मदद मिलेगी और आज जो कि उद्धोगी विकास में भी योगदान मिलेगा और जो कि पोटल उद्धोग को वानिचिक संगठनों चोटे उद्धोमियों और जनता को जो है लावान नित करेगा करता है यह और उद्धोमियों को जो है परेश्राम पोटल से प लब्ध होंगे तो यह उससे related topic है और अभी और एक जो टॉपिक जो है नियाय मुर्ती S मुर्ली धरन को जो है ओरिसा उच्छे नियायले के CJ के रूप में पन्दोननत किया गया है चिफ जस्टिस के रूप में उनको प्रमोट किया गया है पनलब से पहले उन्होंने दिल्ली में अपने मुल उच नियालाय में नियाधिश के रूप में कार्य किया ब्धारत के मुख्या नियाधियेeder से बोवडे की अध्यक्षता में मुहम्मद रफीक ओडिसा के वर्तमा सीचे जिनको मध्यप्रदेश स्थान अंतरित कर दिया गया है तो बादला कर दिया गया है उनका उनके उच्चातम न्यायले तो अभी नई जो टॉपी जो है असाम से डिलेट टॉपिक है तो अभी राजे में जो है मसामी पारिस्तिती की को विक्सित करने के लिए सेटलबी आसाम सरकार के साथ जो है समझधा कियापन यान के उपर साइन करता है तो यह यह उससे से डिलेटर टॉपिक है तो अभी 19 दिसंबर 2020 को भारतिया लगू उद्दोग विकास बैंक सिडवी ने राज्यामी सुक्ष में लगू और मध्यम उद्दमो MSMी पारिस्तिकी तंत्र को विक्सित करने के लिए डेवलोप करने के लिए असम सरकार के साथ MOU पर साइन किये है और यह जो MOU के अनुसार जो है सिडवी द्वारा भी असम में जो है एक परियोजना प्रबंधन एकाई PMU की स्थापना की जाएगी और केके द्विवेदी जो के उद्दोग और वानिजय विभा के आयुक्त और सचीव है और असम सरकार और सिडवी के महा प्रबंधक आरके सिंग चंद्रमोहन पतवारी परिवहन उद्दोग और वानिजय संसदिय मामले और सिड़ असम सरकार के कैबिनेट मंत्री की उपस्तिती में समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये गया है यानकी मवी पर हस्ताक्षर साइन किये गया है और यह जो सयोग जो है राजजय के सभी MSME को एक उपचारिक संगठित क्षेत्र में लाएगा तो यह उसी से लेटर टॉपिक ह अभी ने जो टॉपिक जो है वो है यूएन विमन और केरला गाव्मेंट ने जो है अभी पहले जेंडर डेटा हब के लिए जो है केरल सरकार के जेंडर पार्क के साथ M.O.E. उपर हस्ताक्षर किये है मतब संग्तुराश्ट्रा महिला भारत के पहले जेंडर डेटा हब के लिए जो है केरल सरकार के जेंडर पार्क के साथ M.O.E. पर हस्ताक्षर किये है उन्होंने तो 21 दिसम्र 2020 को संग्तुराश्ट्रा की महिला संग्स्थाने 24 एकड के कोजी कोड परिसर में जेंडर पार्क में भारत का जो पहला जेंडर डेटा हब जो है उसको स्थापित करने के लिए केरल सरकार के जेंडर पार्क के साथ M.O.E. पर साइन किये है जहाँ पर आंतराश्ट्रिया, लैंगिक और विकास संग्स्थान भी मौझूद है और ये जो जेंडर पार्क जो है लैंगिक समानता के लिए दक्षिन A.C.I. Hub के रूप में कार्य करेगा जिसका लक्ष यानकी जिसका एम जो है वोक्षेतर से ज्ञान और अनुभव साजा करना है तो ये उससे रिलेटर टॉपिक है तब नेजो टॉपिक ह्रियाना में स्टर्ट अप परश्थिति की तंतर के सुधार के लिए डिटैक ह्रियाना और इंडिया एक्सेलेडर ने जो है मोई उपर साइन किया है तो ये उससे रिलेटर टॉपिक है तब हर्याना सरकार के सूचना प्रद्धोगी की इलेक्ट्रोनिक्स और संचार डीटेक विभाग द्वारा स्टार्टप सेटप हर्याना के एक मजबूत स्टार्टप परिस्थति की तंत्र बनाने के लिए इंडिया एक्सलेरेटर यहनके आये के साथ जो है यह MOU पर साइन किया है और MOU जो है उद्धोग और स्टार्टप के बीच की खाई को पार्टने में मदद करेगा और राजनरायन कौशिक जो की विशेश सचीव डीटेक नितिन बंसर मुख्य प्रादोगी के अधिकारी डीटेक और मनिश भाटिया जो की महा प्रबंधक और भागीदार आये की उपस्तिती में जो MOU जो है उस पर साइन किया गया है तो यह उसी सरे लेटेट टॉपिक है देन और इक जो टॉपिक जो है गुजरात जो है गुजरात सरेस्ट्रा वेंचर्स ने जो है धोलेरा में अभी गुजरात विशेश शिक्षाख शेत्रे की स्थापना के लिए जो है अमों उपर साइन किया है तो अभी 21 दिसंब्र 2020 को गुजरात सरकार और सरेस्ट्रा वेंचर्स ने जो है धोलेरा जो की विशेश निवेश शेत्रे SIR में जो है गुजरात विशेश शिक्षाख शेत्रे G.S.E.R की स्थापना के लिए जो है एक M.O.U. पर मतलब M.O.U. में एंट्रे किया है तो यह अभी इस से लेटेर है और G.S.E.R. 1000 एकड में फैला हुआ होगा और G.S.E.R. जो है उसमें अभी चात्रों के लिए स्टूरेंस के लिए जो है आवासी और खेल परिसर शामिल होंगे और G.S.E.R. की स्थापना जो है उससे एक्षेत्र के समग्ड़ विकास में मदद मिलेगी और गुजरात में जो ह fum के नए मुख्य सचिव के रूप में उनको दियूक किया गया है तो यह उससे एलेट़ टॉट मिलेटी के तो 1997 बेच चुके जो आयायस अधिकारी मुख्य सचीव जल संगसाधर और परियावरन वन विभाग और प्रदोगी की विभागों में सेवारत है अपने सर्विस मतलब वो कर रहे है और अधित्यनाद दास जो है 30 जून 2021 को वो रिटार होने वाले है और न्यूक्ति का जो आदिश जो है प्रवेट प्रकाश जो कि प महाराष्ट्र महाराष्ट्र 2.0 यह जो इनिशिटिव जो है इसके तहत महाराष्ट्र सरकार ने 25 कंपनियों के साथ जो है 61,042 क्रोर रुपे का एक जो एमो यू जो है उस पर साइन किया है तो यह उससे से रिलेटेट है तो 22 दिसंबर 2020 को महाराष्ट्र ओदोगी की सोरी और दोगी विकास निगम M.I.D.C. ने जो है अपनी मैगनेटिक महाराष्ट्र 2.0 इनिशिटिव के तहत 25 भारतियों जो कंपनिया जो है उनके साथ आयनर 61,042 क्रोर मिल्यों के समझोते ग्यापन यानि की M.O.U. उपर जो है साइन किया है और इसके साथ ही साथ जो है महारा महाराष्ट्र के मुख्या मतर से मुधव ठाकड़े उनके द्वारा निधारित 1,00 क्रोर रुपे जो कि M.O.U. के माध्यम से होगा उससे उपर चला चला गया है और यह जो M.O.U. उपर जो है 15 शेत्रों में हस्ताक्षर किये गया और उमीद है कि महाराष्ट्र में 2.53 लैक नौकरिया जो है वो स्रिजित की जाएगे तो यह उससे इरलेटर टॉपिक है तो अभी नेक जो टॉपिक जो है तेलंगाना सरकार और S.A.P. इंडिया राज्य में जो है M.S.M.E. को जो है डिजिटल कॉशल और प्रादोगी के साथ लैस करने के लिए जो है समझता गया प जो है डिजिटल स्कीलिंग और प्रादोगी की से लैस करने के लिए एक जो M.O.U. जो है उस पर साइन किया है और यह जो M.S.M.E. जो है इसके लिए आत्मनिर्भर और विश्यस्तर पर प्रतिसपर्धी बनने का मार्क जो है प्रशस्त करेगा और इस M.O.U. का जो उदेश जो है जो है जो एम जो है राज्या में M.S.M.E. को डिजिटल बनाना और सशक्त बनाना है और इस से योग से S.A.P. इंडिया स्थानिया M.S.M.E. को लाभानमीत करने के लिए जो है राज्या के लिए अपना बाजार कोशल और E.R.P. समाधान लाएगा तो यह उसी से रिल पड़ोगी की संगस्तान IIT मदरास ने राजस्तान सरकार के साथ M.O.E. उपर स्राइन किया है ताकि राज्या को जो है सडक सुरक्षा के लिए सडक सुरक्षा के लिए डेटा संचल सिस्टम द्रिष्ट्री कोण उसके लिए जो है एक संग रचित जो के धाचे को जो है लागू करने में मदर मिल सके और M.O.E. के अनुसार जो है IIT मदरास में पुनर्वास बायो इंजिनेरिंग ग्रूप R.B.G. Labs राइजर को जो है तमिलनाडू मॉडल अफ रोट सैफटी को लागू करने में मदद करेगी और इस साजिधारी का जो में जो एम जो है वो सडक सुरक्षा उपयों में सुधार करना है और राइजर में सडक दूर घटना पिडितों की जो उत्तर जीविता दर जो है वो बढ़ाने और राइजर में जो घटना दर को जो है कम करने के लिए बोर्डर पर सारी बोर्ड भर में शमता और योगता में वृत्ति करना है तो यह उससे लेटर टॉपिक है और एक जो टॉपिक जो है उनिसाइफ के सयोग से जो है और उडिसा सरकार्ने चात्रो के लिए स्टूरंस के लिए एक और सच्रायर पॉर्टल को श्रू किया है और ये जो पॉटल की शोरो चात्रो यानि की टीनीजर जो स्टुडेंस जो है उनको उनके भविश्या और भविश्या के कैरियर पर विशेशग्या सला लेने में सक्षम करेगा और समीर रंजन दाश जो है उडिसा के स्कूल और मास शिक्षा मंत्री ने 24 डिसंबर 2020 को उडिसा कैरियर पॉर्टिल को लॉंच किया और इसमें जो है सत्यब्रत साहु स्कूल और व्यापक शिक्षा विभाग के प्रधान सचिप भुपिंदर सिंग पुनिया ओडिसा स्कूल शिक्षा कार्याक्रम प्राधिकरन ओएस इपीए के राजय परियोजना निर्दैशिक स्बीडी के साथ अन्या गर्मान्य जो वेक्तिया जो थे उन्होंने इस कार्याक्रम में भाग लिया था तो यह उसी से रिलेटर टॉपिक है जो कि पंजाब की जो सियम जो है अमरिंदर सिंग उन्होंने अभी डिजिटल पियार इंसाइड मोबाइल आप और वेब पॉर्टल प्लाट्फॉर्म को लांच किया है तो यह उसी से रिलेटर टॉपिक है तो 23 December 2020 को जो है पंजाब की जो मुख्यमंत्री है कैप्टेन अमरिंदर सिंग उन्होंने अभी पियार इंसाइड एक मोबाइल आप्लिकेशन और वेब पॉर्टल को लांच किया है जो कि यह जो आप्लिकेशन जो है वो लोगों से प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए ए और यह सुचना एवंग जनसंपर्क विभाग पंजाब के निरिदेशा लए द्वारा विक्सित किया गया है और इस अवेदान का मुख्या जो एम जो है उड़ेश यह जो है लोगों से प्राप्त फिडबेक का विशलेशन करने के लिए बाद मौजुदा जो योजना और क सारे अक्रमों का जो है पुनर गठन करना है तो यह उससे से लेटेश ट्रॉपिक है तो आज के लिए इतना ही है कलम भीर मिलते हैं नहीं ट्रॉपिक के पूरे हफ़ते की करन फेर्स के साथ अब तक के लिए हमारा जो चैनल है उसको देखते रहेगा लाइक शेयर सब्सक्र करता है हार्ड वर्क करने के लिए सुप्रिस की वाचिंग और वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब टेक कियर जैहिंद